बिन्न हर्ता श्री गणेशा, श्री गणेशा, श्री गणेशा हमारे हाथ ठक रहे हैं माता उधर प्रभु महाशिव का ध्यान बढ़ रहा है और देवी बाल्ट रिपूर्ट सुन्दरी भी असुरों के आक्रमन के कारें कठिनाई में आ रहे हैं माता बाल्ट रिपूर्ट सुन्दरी स्वायम उनका सामना करने में समर्थ है और जहां तक भंडा सुर की तपस्या का प्रश्न है मैं प्रभू महाशिक की अर्धांगी नहीं ही इसलिए जब तक मैं उनके साथ हूँ यह असुर उनका ध्यान कदापी नहीं बाट सके नहीं यह अचानच प्रभू के अर्ध शरी का रंग लाल क्यों रहा है यह अचानच प्रभू में यह देवी की अस्पष्ट शरी क्यों दिखाई थी मुझे मुझे किसी भी दशा में अपनी पुझा रोकनी नहीं है अब तो मेरे मंत्र जाब का भी परवाब नहीं हो रहा है धन्य है माता पराशक्ती श्री माता ललिता हम सभी उनकी लीला के साक्षी बने यह हमारा परमसो भागे है किन्तु माता मुशक जी के गनेश जी तक ना पहुच पाने के कारण उनका संकट बढ़ता जा रहा है पुत्र गनेश अगला मोदग है उसके पूरवही मुशक जी को वहां पहुच का हमारी इस विकट समस्या का समाधान करना होगा हमारी बास्भी कॉल जी उफजया की nutrition थे शेध का समस्या की की को थाइब हावावी मुशक थी तख्वशक ग्रूशक गर्म मुशक थाइब को धाववी उनका 300 पिताश्री मैं पिताश्री को यहाँ वाह डूण रही हूँ किन्तु अभी मेरे समझ में आया वो अविश्य काका लोगों के साथ यूद देख रहे होंगे मुझे वही जाना चाहिए तुम तुम फिर आदा मेरे मार्क पे मार्क में तो मेरे आई हो मेरे मार्क में बादा मत बनो मुझे एक अविश्य कार्य करना है मुझे भी अविश्य कार्य ही करना है मुझे गनेश्ची को बचाना है हाँ गनेश्ची का पिट बढ़ता जा रहा है ना वो कोई फट ना जाए उसे रोखने के लिए ही मैं पिताशी को ढून रहीूं। इसलिए तो मैं भी घडड़ी को ढून रहा हूं। तुम दूँगी मुशकों। मुझे तुम पधतान है एक भी विश्वास नहीं है। प्रहरी। प्रहर्यों को मत बुलाओ, मेरा विश्वास करो, मुझे स्वाम माता ने प्रभू गणेश जी की समस्या के सबाधान के साथ भेजा है इसका क्या प्रमान है तुम्हारे पास? माता से उनका कुछ चिन लेकर आयो यदि मुझे पता होता कि तुम प्रमान मांगोगी तुम आवश्य ही माता से कुछ लेकर आता और ऐसे अपने हाथ खुलता, माता ने तुम्हे उन आभूशनों के साथ बेजा है जो मुझे अतियंत प्रिय है कब? कैसे? ये कब भूआ? माता ने मुझे आभूशन कब दी है? गनिश्ची ने कहा था माता अपने सभी भगतों की मनोकामने पुरी करती है और वो सत्य भी हो गया तुम्हारे साथ अपने आभूशन मुझ तक पहुचा कर माता ने मेरी इच्चा पून कर दी तो अब मुझे तुम पर संदय नहीं रहा तो अब तुम मेरी इच्चा पून करो मुझे प्रभू गनेश्ची के निकट ले चलो क्योंकि तुम्हारे पिता प्रभु गनेशी को अपने वचन से मुक्त कदा भी नहीं करेंगे इसलिए बंडा सुर को डोड़ने का कोई लाब नहीं मेरे पिता श्री मुझसे बहुत स्ने करता है वो मेरा का अवश्य मालेंगे हो सकता है किन्तु कहें इसमें बहुत समय ना लग जाए गनेशी का पेट कितना बड़ा हो गया है ये तो देखा ना तुमने अब शीकरता करो अच्छा चलो किन्तु प्रहरियों से बच कर कहां है वो दुष्ट मुश्यक? ढूदो उसे अब अपने अस्तुरों को और साथ कर रखना कटेन हो रहा है अब इनके अस्तुरों की शक्ति मेरे बानों में समाहित हो चुकी है अम्राताओ, सालधान, ये मायावी ने पुना कोई योजना बना रही है इसके अस्तुरों तो नष्ट हो गए किन्तों की उर्जावी भी उमारी और बढ़ रही है तुम्हारी मायावी विना सक्षक्षक्तिया, इन अस्तुरों को निष्ट कर सक्षक्तिया किन्तों इनके भीतर समय उजाओं को नहीं तो अपने ही अस्तुरों को दूर जासे, अपना बचा क्यासे करोगे तो? हम अपनी मायावी जाल से, विशंग पुत्रों या बंड पुत्रों में से, किसी एक सभू की रक्षा कर सकते हैं तुम्हारे अस्त, एक सो पास पर मंडों की देवताओं की शिक्ति से समपने हैं यही कहा था ना तुमने? तो अब इसी शक्ति का बाओ, उंपर ही हो रहे हैं दिश्ट शो? विशंग पुत्रों, अब इस शक्ति से, तुम किस की रक्षा करोगे क्योंकि भंड पुत्रों और विशंग पुत्रों मेंसे, तुम एक कही चुनाओकर उनी की रक्षा कर सकते हों सोच क्या रहे हो, सेनापती हम है, हमें बचाओ थे पुत्रीयक हम ज में अज़से करो सेनापती हम है अब आरी रक्षा करो सेनापती हम है गाजा मेरे हाथों पुत्रों का अंत हो गया मेरे हाथों पुत्रों का अंत हो गया पुटो ब्राता मेरे हाथों पुत्रों का अंत हो गया प्रत्ये ग्वाब विजय के निकट पहुंसते ही पराजे ही हमारे हाथ लगती है परन्तु में किसी भी मुल्य पर अपने पुत्रों का नहीं खोना चाता नहीं उनकी प्रदित्याब और निष्टा व्यर्द है जो अपने स्वार के आगे अपनों को ही भूला देते हैं शुक्र पुत्रों जिस प्रकार इन बंड पुत्रों ने उशंग को नस्ठोने दिया समय आने पर यह तुम्हारे साथ भी आस्यां करेंगे क्योंकि अपनी रक्षा ही तो किसे को भी आगे करना इन बंड पुत्रों के लिए चलता है यह मायविणी अमारे भीतर बत बहुत उत्पन कर रही है नहीं, इन्नी सत्य से परिचित करा रही हूं मैं जिससे मेरे अगले अगले हार हुने पर ये नेने ले सके किने किस की रक्षा करने है अपनी ये तुम भंड पुत्रों की क्योंकि मेरे अगली प्रिहार से तुम ऐसे एक समू का तुविनाश अब अवर्श्य होगा रक्षा नहीं की दोनिष्ठ हो जाएगा ये शन बैपीद होने का नहीं है कहीं भंड पुत्रों की रक्षा करने में मेरे पुत्र अपने ही प्राण ना गवा दे बस बहात हुआ ना तुभारी कोई माया सफल होगी ना हम ब्राताओं के बीच भेद उत्पन्न करने का कोई भी प्रयास क्योंकि हम भंड पुत्र इनके बंद में दुविदा उत्पन्न ही नहीं होने देंगे कि आपनी रक्षा करे या हमारी कि अतो सिरक्षा धा रुद्पन्न करो कि रख प्राइब कि उत्या से लिए कि उत्पन्न dot कि आपने कुपने कोई मेरे भुत्र मेरे विश्वाश का कारण बन रहे है जब मैं अपने लक्ष के इकना निकट हूँ तो अब मैं उसे प्राप करके ही रहूँगा ओम चेतन्यारूपाई नम्हा ये के सानिष्ट है मेरा मंत्रो उचरण धीमा क्यों बढ़ रहा है प्रभू जब यहां तक पहुँच चुका हूँ तो थोड़ा और आकार बढ़ा कर इतने दीवरस्वर में अपना मंत्रो उचरण करूँगा कि वो सीधे आपके कानों तक पहुँचेगा ओम महाशिवाई नम्हा ओम आदीशंकराई नम्हा मैंने तो अपना आकार इतना बढ़ा लिया फिर भी प्रभू और मेरे आकार में इतना भेद क्यूं है तो क्या मेरे साथ प्रभू भी अपना आकार बढ़ा रहे हैं पूर्क भंडा सुर्व इतना भी नहीं समझता एक मात्र भगवान ही है जो संपूर्ण है फिर भी एहंकारे संपूर्ण परमेश्वर के समान विशाल बनकर उन्हें ही प्राप करना चाता है जहां निस्वार्थ भाव से की गई भक्ति भक्त को महान बनाती है वही स्वार्थ और चल से की गई भक्ति सफल होने पर भी दुश परिणाम ही लेकर आती है मेरी सबी प्राथनाए वियर्थ जा रही है प्रभू महाशी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा हा अज पर मुझे असा भलता का आबास हो रहा है अब समझा जो प्रयास मैं कर रहा था वो प्रयाप नहीं था मुझे अपने सर को प्रभू के कानों तक नहीं पुन के मन तक पहुंचाना है मेरे इस उपाए से प्रभू पहश्य विवाश होंगे समय रहते आप क्या वहान ही तो इस उपाए का प्रयोग करना इतना तो चलता है तो चलता है रभू जब तक आप मेरे साथ चलना स्वीकार नहीं करेंगे आपका ये भग्तिसी प्रकार इन तब धंगारों पर पुन्रित करता रहेगा और मेरे प्रधिरोप वहाँ आपका ठक करते रहेंगे हम पुछ भी हो जाए अन्तिम के जहे तो मेरी होगी क्योंकि गणेजी यहां से जा नहीं सकते और प्रभु महाशिव को यहां मुलाकर मैं आजय हो जाओंगा हो ना हो अब मेरे यहां से प्रस्थान का समय आ चुका है क्योंकि मैंने एक भी और मोदक खाया तो परिणाम ग्यात होने पर भी मैं इस मोदक को ग्रहन करने पर विवश हूं मुशक जी अब भी आप नहीं पहुचे तौनर्थ हो जाएगा अब तो मुझे माता की कृपा की ही आस है इस महा बिनाशक महा अस्ती का प्रेयोग करने में संकोच नहीं के इन दुष्ट अस्रों ने अजिए कैसे विकट परिस्तिती है जहां एक और गणेश संकट में है वही दूसरी और भंड पुत्रों का महा अस्त्र माता बाल त्रिपूर सुन्दरी कियो बड़ा जा रा है ओम स्री नारा है ओम स्री नारा है यह कैसी हो जाए और कौन से अस्तर अभाग किया है नरायन अस्तर यह क्या है जिसके प्रकाश से हमारी द्रिश्टी पादेत हो रही है यह प्रकाश ही नहीं कोई दिव्वी उर्जा भी है देखो हमारा महार्श रुग गया है और अब तो यह चक्रवी गतिशीर हो गया है प्राता हुए अधर सब कुछ खिच रहा है अब यह खिच रहा है कि तो अब अपनी स्थान पर अजिक रहना होगा प्राता हूँ जो मोर्ग शक्ति का अहिंकार कर अन्याए करते है वो यह भूल जाते हैं कि न्याए की शक्ति उनकी शक्ति से कहीं बड़ी है जो एक नाइक दि उनके शामने आकर उनका विनाज भी करेगी जो अपनी दुष्टों के साथ भी होने जा रहा है एक सो पास ब्रह्मांडों की डेविक शक्ति से संपन इस महास्त्र पर बहुत डंब था ना तुम्हें किन्तों ये मेरे नारायन अश्त्र का सामनव कैसे करेगा जिसमें सभी अनंत ब्रह्मांडों की शक्ति समाहित है बस अब ये अंते मोदा ग्रहन करते ही मेरा पेट भड़ जाएगा कर दो रुम्हों प्रह प्रहा सुदार ओप्र हम जो आएगución कि ऑट गख बलाएग टॉम्हों स्वार्थेतू की गई साधना भगवान के प्रती भक्ती नहीं, अपे तू छल है, इससे अभीष्ट की प्राप्ती कदापी नहीं हो सकती अब ना तुम्हारी धाड रहेगी और ना ही तुम्हारा अस्ट बताईए एक बंडास और अपना भाग प्रिवर्ट करने के लिए क्या करें वो प्राप्त करो करो जो शत्तू के जीवन में निराशा भाते हैं गणपती विग्न करता यंत्र